हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का यूट्यूब चैनल MATHS WOW में। आज जहां एक तरफ पूरी दुनिया कोरोना वायरस से परेशान है, अगर हम दूसरी तरफ बात करें तो वो सभी स्टूडेंट्स, वो सभी कैंडिडेट जो गवर्नमेंट जॉब का प्रिपरेशन कर रहे हैं और जिनका ये लास्ट अटैम्प्ट होने वाला था 2020 में, वो उनसे शायद कहीं ज़्यादा परेशान होंगे। अगर हम बात करें SSC CGL 2020 exam की, तो वो सभी स्टूडेंट जिनका एज 29 इयर्स हो गया है, जो अपना फाइनल अटेम्प्ट देने वाले थे 2020 में, वो उनके मन में कहीं ना कहीं बहुत सारे क्वेश्चंस हैं, बहुत सारे डाउट्स हैं कि उनका क्या होगा, एज लिमिट को क्या किया जाएगा। तो इस आपको बिल्कुल भी घबराने की ज़रूरत नहीं है। इस वीडियो में हम इन सब चीज़ के बारे में बात करेंगे। वीडियो काफ़ी शॉर्ट रखा है मैंने, तो आप इस वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं। 2020 के बारे में बात करने से पहले हम कुछ 2019 के बारे में बात कर लें। तो देखिए फ्रेंड्स, आप जो भी प्रिपरेशन कर रहे हैं अपने एग्जाम्स का, तो मैं एक चीज़ आपको एश्योर कर दूं कि कंपटीशन जो है वो डेफिनेटली बहुत ज़्यादा हाई होगा टू मेंस के लिए, क्योंकि कहीं ना कहीं रिसेशन आने के बाद जो है प्राइवेट जो सेक्टर के लोग होंगे वो भी इसको अच्छे से प्रिपरेशन प्रिपेयर कर रहे होंगे अभी के टाइम पे। हालांकि एसएससी ने इस बारे में एक NOTIFICATION दे दिया है कि आपका जो एग्जाम होगा, आप में से काफ़ी सारे स्टूडेंट्स इस इस NOTIFICATION को देख चुके होंगे कि को आपको मेंस के एग्जाम से एक मंथ पहले आपसे आपको NOTIFICATION दे दिया जाएगा, तो आपके पास काफ़ी टाइम होगा। और मैं एक चीज़ उन सभी 2020 एस्पायरेंट्स के लिए रिक्वेस्ट करूंगा जिनका फाइनल अटेम्प्ट होने वाला था कि वो आप ज़्यादा फोकस 2019 के मेंस एग्जाम पे कीजिए, 2019 पे कीजिए, क्योंकि उसका वैकेंसी का कोई अभी भरोसा नहीं किया जा सकता है। अगर हम बात करें टीयर वन रिजल्ट की, तो वो डिले होगा, डेफिनेटली डिले होने वाला है। और टीयर टू की अगर हम बात करें एग्जाम की, तो by the end of this year 2020 या फिर स्टार्टिंग 2021 तक आपका ही चांस है एग्जाम होने का। और वैकेंसी शायद मैं कंफर्म नहीं कह सकता हूँ, लेकिन डिक्रीज़ कर सकती है, क्योंकि जिस तरीके से डीए को अब हटा दिया गया, अब ख़त्म कर दिया गया है अभी कुछ दिनों के लिए, अभी कोई इंक्रीमेंट नहीं होगा, तो इस हिसाब से आप सोच सकते हैं कि वैकेंसी को शायद डिक्रीज़ किया जा सकती है, किया जा सकता है। इसलिए मैं बार बार बोल रहा हूँ कि आप अपने कंपटीशन हाई होगा, अपने प्रिपरेशन का लेवल को काफ़ी ऊपर बना के रखिए, ताकि आप कोशिश करें कि 2019 वाले एग्जाम में ही आपका सिलेक्शन हो जाए, 2020 का वेट ना करना पड़े आपको। आगे का वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आपसे एक चीज़ रिक्वेस्ट करना चाहूँगा, जो भी इस चैनल पर नए हैं, फर्स्ट टाइम इस चैनल के वीडियो को देख रहे हैं, प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक भी करें, और कोई भी डाउट हो आपको तो आप प्लीज़ कमेंट में पूछ सकते हैं। तो चलिए 2020 का वीडियो टॉपिक रिलेटेड स्टार्ट करते हैं। तो देखिए, एक चीज़ तो कंफर्म है कि वैकेंसी जो है आपकी डिले होने वाली है। अब डिले होगी तो ठीक है, अगर एग्जाम ना हुआ तो क्या होगा? ये मैं इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि देखिए यहाँ पे महाराष्ट्र गवर्नमेंट ने अनाउंस किया है कि कोई भी वो गवर्नमेंट जॉब जो है NOTIFICATION नहीं लाने वाले हैं कुछ दिनों तक। कुछ दिनों मतलब आप समझ सकते हैं कुछ सालों तक, 2020, 2021, पता नहीं कब तक। तो इस चीज़ से आप समझ सकते हैं कि सरकार के ऊपर भी काफ़ी इकोनॉमी का प्रेशर है, उनको भी पैसे इकट्ठे रोकने हैं, बचाने हैं। तो इस चीज़ से आप उम्मीद लगा सकते हैं 2020 को शायद डिले या पोस्टपोन काफ़ी ज़्यादा किया जा सकता है। तो आप 2019 बार बार मैं बता रहा हूँ कि आप 2019 पे अच्छे से फोकस करें और उसके लिए प्रिपरेशन अपना जारी रखें। कंपटीशन काफ़ी हाई होगा अगर 2020 का भी एग्जाम होता है तो। और मैं अगर एज लिमिट की बात करूँ तो जिनका फाइनल अटैम्प्ट होने वाला था तो आपको परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। अगर ज़्यादा पोस्टपोन होता है एग्जाम, ज़्यादा NOTIFICATION डिले होती है, तो कहीं ना कहीं एसएससी को भी आपके बारे में सोचना चाहिए और जो क्राइटेरिया है एज का उसको एक्सटेंड करना चाहिए बिल्कुल। और अगर ऐसा कुछ नहीं होता है तो हम लोग हैं कहीं ना कहीं ट्विटर पे इस चीज़ को उठाया जाएगा, तो आप लोग को परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। काफ़ी सारे प्लेटफॉर्म पे इसको उठाया भी जा रहा है, बहुत सारे एजुकेटर इसको उठाए भी हैं, तो आप अपना प्रिपरेशन स्टार्ट रखिए। Thank you.